हाई गाइज वेलकम बैक वन्स अगेन मैं हूँ समवेतना और आज मैं शेयर करने चाहरी हूँ चिक वाली साड़ी अभी बहुत जादा ट्रेंड में है और ये साड़ी साड़ीया मैंने मिंद्रा से पर्चेस की है पार्ट वन अल्रेडी मैंने शेयर किया हुआ है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और आज जो पार्ट टू मैं शेयर करने हूँ इसमें सारी चेक वाली साड़ी है जो कि अभी काफी सारी अक्टरस को अपने देखा होगा फ्लांट करते हुए और आप पिक्चर में भी देख रहे हो तो ये साड़ीया बहुत ही ज़्यादा कमफोर्टेबल होती है बहुत ही ओसम लुक आता है वेर करने के बाद और सिल्क और कॉटन होती है तो समर फ्रेंडली भी होती है तो इसलिए ये साड़ीया मैंने सलिक की है और पसनली मुझे भी ये साड़ीया बहुत ज़्यादा पसंद आई है तो आज की वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक से रहें सब्सक्राइब जरूर और वीडियो को पूरा देखिए गाइस आपको जरूर पसंद आएगी तो गैज ये है फिप्त साड़ी ये भी चेक पैटरन में है अगर आप चेक वाली साड़ी लेने का सूच रहते और कंफ्यूज थे कि कैसी लगे है आपको आज की वीडियो के थोड़ी सी हेल्प मिल ज और ऑफवाइट बेज कलर का कॉंबिनेशन है औरेंज कलर की भी आपको बॉर्डर दिख चाएगी यह जो औरेंज है यहां पिंक है यहां बेज कलर का है तो पूरी साड़ी I think same नहीं है इसके अंदर के साड़ ये छोटे-छोटे चेक वाले पैटरन है और जो आचल में है वह बड़े साइज के चेक के बैटरन दिये हैं और कपड़ा बहुत कमफुटेबल है इसका वी कॉटन है आई थिंग बहुत कमफुटेबल बहुत क्वालेटी बहुत अच्छी है इस प्राइस पे मिछ लग रहा था पता नहीं क्यासा कपड़ा रिसीव होगा पर अभी तक जितने भी मैंने साडिया खोली है सबकी ही फैबरिक अच्छी है आप अगर लेने का सोच रहे हो तो ले सकते हो क्योंकि प्राइस बहुत कम है बहुत चीप प्राइस पर आपको अच्छी क्वालिटी मिल जा रही है और यह सब कॉटन के साडिया घर पे मेरी मम्मी भी बहु प्यारा लगता है जानी विमेंज बीज एन ओरंग चेक सिल्क साड़ी और इसकी फैबरिक है सिल्क कॉटन और बहुत ही कमफुटिबल और बहुत ही डिसेंड सा लुक है इसका और सत्रानी ब्रैंड काफी विल नून ब्रैंड है इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है चेक साड़ी बहुत ही ज्यादा भी फैशन में है यह नेक्स साड़ी है बाइद वैं मैं जल्दी जल्दी इसली कर रही हूं कि बहुत लंबी वीडियो हो जाती है वाव इस साड़ी में बहुत सुंदर यह भी चेक पैटरन में है इसमें भी इस तरह के टैसल आगे लगे देख सकते हो इस तरह का सिल्वर थोगा ब्रॉंच कलर का है यह जो चेक बना हुआ है यह ब्रॉंच कलर का है आई थिंक यह आचल प्राउन और बीच का कॉंबिनेशन है और गोल्डेन का इसमें की लाइनिंग की हुई है जो चेक का पैटरने वह गोल्डेन कलर का है और सेम ब्राउन कलर की ब्लॉच पीस है जो बहुत ही सुंदर है अभी तक पूरी साडियों में मुझे यह वह बहुत अच्छी है साड़िया में इसी तरह का सेम पैटरन है इस तरह का है और बाइद वे गाइज यह मेरी फॉर्स्ट इंप्रेशन है क्यूंकि आपके सामने ही मैंने यह सारी साड़िया ओपन की है तो गाइज अगे इस सत्राणी ब्रैंड के साड़ी है सत्राणी बीच और ब्राउन सिल्क कॉटन चेक चंदेरी साड़ी और ब्लॉज फैब्रिक भी सिल्क कॉटन ही है इसमें जरी की बॉर्डर लाइनिंग की हुई है चंदेरी सिल्क कॉटन एक्टॉली चंदेरी सारी रिपेजेंट करता है इस्टारिक टाउन अफ चंदेरी इन मद्रप्रदेश फैब्रिक बहुत ही लाइट वेट होती है इसकी बहुत ही सीयर फैब्रिक होती है बहुत ही लक्चरियस फील आता है तो कैश हाइली रिकमेंड करोंगी आप यह साधी जरूर ट्राइब करो इसकी कलर इसका टेक्स्चर बहुत ही रॉयल वाली फीलिंग आती है 500 के अंदर इस तरह की साड़ी मिलना मुस्किल है चलते हैं नेक्स साड़ी की तरफ और यह भी है रेंबो ब्रैंड का और इसकी प्राइस है 742 और यह भी छेक पैटर्न में मैंने पसंद कर लिया है यह कलर जो है बहुत प्यारा है क् के अब रिसेंट मुझे बहुत पसंद आरहा है तो गैज इसमें यह पट्पल हो तो फॉत अंब एक लिधन कलर का इस तारह का इतना सॉरी लेवेंडर कलर है यह लाइट और नीचे पिंक और लेवेंडर कलर का मिक्शर है लाइनिंग दी हुह है और इसमें यह पिंक कलर का जो है बॉर्डर है फिर यहां पर गॉल्डन कलर के पार दिया हुआ है इसमें कुछ टैसल नहीं दिये हैं यह एज़िटीज है आपको यह स्टिच करवाना होगा अगर आप लेते हो तो इसकी लास्ट और इसकी फर्स्ट दोनों यह वाइपिंग करवानी होगी पर इस प्राइस पर यह साड़ी काफी अच्छी है और अंदर में भी साड़ी साड़िया सेम ही है अब देख सकते हो पूरी साड़ी सेम है केलर कॉंबिनेशन सारा ही मुझे अच्छा लगा है और प्राइब्रिक बहुत ही अच्छा है तो गाइज दिस इस रेंबो पिंक स्ट्राइप टसर सारी इसकी प्राइस 33 है जो कि बहुत ही ज्यादा फोड़ेबल है इसकी क्वालिटी के सामने तो बिल्कुल भी वर्ष नहीं करती है क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है वेयर करने के बाद मुझे फिली नहीं हुआ कि मैंने कोई साड़ी वेयर किया हुआ को है बहुत लाइट वेट हैं और इसकी फैबलीक जो है तिशू कॉट नहीं जो बहुत ही ज्यादा कमफर्टेबल होती है this की ब्लाउस की थैब्रिक बीटिशू कॉटन है और इसमें गॉल्डिन बॉडर दिया हुआ है बहुत ही रिच यह में भी बिजबल ना हो रहा हूँ इस बहुत शाइन कर रहा है और इसमें कि सथारी रॉयाल ब्लू कবर की लाइनिंग है उसमें पिंक की लाइनिंग दी हुई है और इसके जो बौर्डर सें वह पिंक कलर के हैं दोनों ही साइड अब देख सकतों दोनों ही साइड पिंक लड़के हैं इसकी यह बॉर्डर है साड़ी इसकी यह आचल है इस तरह की आज इसकी यह ब्लाओज की पीस इतना है आइज पूरी साड़ी ऐसी है तो गैज यह रही रास साड़ी आज बहुत अच्छी है सबसे बड़े चीज़ बहुत चीप प्राइस में हैं तो गैज यह साड़ी पी मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए एक्चुली मस्टिट कलर येलो कलर मेरा फिवरिट है तो और इसमें पिंग का कॉमिनेशन बहुत ही ब्यूतिफुल लग रहा है यह सारी मॉल की साड़ी है सारी मॉल मस्टर्ड येलो एंड कोरल पिंक चिक साड़ी फैब्रिक जो है इसकी सिल्क कॉटन है बहुत ही रिच टेक्चर है बहुत ही शाइनी सा टेक्चर है बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है अंडर सारी साड़ियां है सारी साड़ियां की फैब्रिक बहुत अच्छी है बहुत कमफर्टेबल है सारी साड़िया मुझे पसंद आई है एक भी मुझे खराब नहीं लगा है ऐसा नहीं है कि मैं बस ऐसे ही अच्छा बोल रही हूँ एक्च्वली में बहुत अच्छी फैब्रिक है और इसमें से कुछ भी अप लेते हो तो आई डान ठीक आप जब हात में लेता हो तो मालूम चल जाता है कि कुछ खराब निकलने वाली है या कुछ जाल या फैब्रिक अच्छी नहीं है ऐसा कोई भी नहीं है सारी सारी बहुत अगर आप लेने का सोच रहे हो तो consider कर सकते हो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो तो please like करना, मत बुलना और सेर्व जरूर करना अपने friends and family के साथ अगर कोई लेना चाह रहा हो affordable sari, तो उन्हें help मिल जाएगी और अगर मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो please leave subscribe to my channel अपना ध्यान रखें take care, bye bye